किंजल हाइपरसोनिक मिसाइल हवा से लॉंज किया जा सकता है किंजल हवा से लॉंज की जाने वाली हाइपरसोनिक मिसाइल है जिसकी कथित रेंज 152,000 किलो मेटर है ये 480 किलो ग्राम का न्यूटी अपेलोड ले जा सकता है रेपोर्ट में दावा किया गया है कि ये हिरोशिमा पर गिराए गए फैट मैन बम की क्षमता का 33 गुना है लॉंज किये जाने के बाद किंजल 12,300 किलो मेटर प्रती घंटे की गती से गती करता है और 14,700 किलो मेटर प्रती घंटे की गती तक पहुँच सकता है ऐसा माना जाता है किंजल एक आदर्श हथियार है जो द्वनी की गती से 10 गुना अधिक गती से उड़ता है और वायू रक्षा प्रणालियों को पार कर सकता है मिक 31 सुपरसोनिक इंटरसक्टर विमान है जो सोवियत वायू सेना द्वारा उप्योग के लिए विक्सित किया गया था विमान को मिको यान डिजाइन बयूरो द्वारा पहले के मिक पत्चीज पॉक्स बेट के प्रतिस्थापन के रूप में बनाया गया था मिक 31 विमान खुद 2500 से 3000 किलो मीटर प्रती घंटा की रफ़तार से उर सकता है इसकी रेंज 3000 किलो मीटर है मिक 31 कुल 9000 किलो ग्राम वजन के हथियार ले जा सकता है कर छोह में जा सकता है झाल प्राम् णा सकता है झाल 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 झाल